दोस्तों, आज मैं आपको ननन्द भावी का करवा चौत, कहानी सुना रही हूँ काजल की सास और ननन्द दोनों ही आपस में उसकी बुराईयां करती रहती थी, पर काजल हमेशा चुप रहती थी, शिल्पा की शादी को कुछ टाइम ही हुआ था काजल नहीं शिल्पा की शादी में पूरा पूरा से योग रहता क्या बोले, मैं नहीं आ रही, सुन शिल्पा, ये तेरा अपना घर है, तु जब मर्जी आ, और मैं कुछ नहीं सुनूगी, तु शाम को घर आ, मैं बोल रही हूँ, उसे भटूरे छोले बनवाने के लिए ठीक है, मैं फोन रखती हूँ, शिल्पा ने फोन रखती हो, और उ मैं खाने में कम्या निकालती है, और नाक मूसी कोड़ती है, मम्मी, इतने फीके छोले, आप तु जानती है न मा, मुझे तेज मीच मसालो वाला खाना पसंदे, ये तना फीका खाना बनाती है, कि बिल्कुल भी स्वाद नहीं आता, जब से तु गई है, तब से खाने में स् मारे हाथ कच्चे है, छोड़ो ममी, इनने कहना बेकार है, अच्छा मेरी बात सुनो, पहला करवा चौत है मेरा, मैंने सोच लिया है कि वो जो फेमस ब्यूटी पार्लर है ना, जिसका वीडियो मैंने आपको दिखाया था, ममी क्या तयार करती है वो पार्लर वाली, बहुत स सिकम सिकम डेर दो घंटे लगते हैं वहाँ जाने जाने में और रास्ते पर बहुत ट्रैफिक होता है, तयार होकर वापसी आने में तुम्हें बहुत लेट हो जाएगा क्योंकि त्योहार का दिन होगा, भावी मैं सब जानती हूँ, आप ये चारी हो कि आप मेरे से सुन्द क्योंकि आप लोगों ने भी आना है उस दिन, हर बात में आप अपने आपको आके रखते हो, मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, मुझे सब पता है मुझे क्या करना है, आप बस अपना काम करो, मेरे कामों के बीच में अपनी टांग मत अड़ाओ, अरे अरे इसे बोलने द अच्छा सुन, राम को मुझे पालर में तयार होने के लिए चली जाती है शिल्पा, तुम पास वाले पालर में ही गई हो ना तयार होने? क्योंकि मैने तुम्हें कहा था, कि वो पालर बहुत दूर है जहां तुम कह रही हो हाख, जल्दी आ जाऊंगा चंद्रमा निकलने के बाद मेर से वेट नहीं होगा हाँ हाँ जल्दी आ जाओंगा मुझे पता है भई अज तुम्हारा पहला करवा जाओंगा भई अभी कितनी देर और दिखा रहा है बस मैडम 20 मिनिट और मैं तो बहुत जल्दी पहुँच गई अभी तो सिर्फ धाई ही बजे मुझे लगता है सारे तीन बजे तक मैं एक घंटे में आराम से तयार हो जाओंगी बड़ा बोल रही थी काजल भावी वहां मत जाओ मुझे सब पता है वो मेर से जलती है मेरी सास के सामने खुद सुन्दर बन कर आ जाती है और मैं बिल्कुल बिकार आज मैं ऐसी तयार होकर आऊंगी कि सब देखते रह जाएंगे शिल्पा पार्लर पहुँचती है पर उस पार्लर में तो ताला लगा हुआ था शिल्पा घबरा गई उसने पार्लर की ओनर को फोन किया हलो मैं ये आज पार्लर क्यों बंद है मैं दो दिन पार्लर की छुट्टी है मेरा खुद का पहला करवा चौथ है इसलिए मैं अपने ससुरा लाई हूँ मैं शहर में नहीं हूँ अगर कोई भी काम करवान हो तो दो दिन बाद ही पार्लर खुलेगा ये भगवान मैं इतनी दूर आई भी और पार्लर बंद है कैसे करूँ शिल्पा नहीं वापस गर जाने के लिए कैप बुक करे और वाज़ वाले पार्लर में जाती है मैं मेक अप करवाना था सौरी मैम आपको एक घंटा वेट करना होगा प्री बुकिंग चल रही है अभी तो स्टाफ बिजी है एक घंटा तो मैं वेट ही नहीं कर सकती मैं क्या करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा ये काजल भाबी क्यों फोन कर रही है हलो हाँ भाबी बोलो क्या काम है वो शिल्पा ममी जी ने बोला था कि तुमसे एक बार पूछ लो कि पूजा का मूरत कब का है घर से निकल जाएंगे तुम तयार हो गई ना नहीं मैं तयार नहीं हुई हूई हो भाबी अभी पूजा में टाइम है, चलो, तुम मेरे साथ स्कूटी पर बैठो काजल शिल्पा को अपने साथ स्कूटी पर बिठाती है और वही नस्दीक में काजल की फ्रेंड का घर था उसने घर में पारलर बना रखा था सुनेना, ये मेरी ननद है शिल्पा शिल्पा का पहला करवा चोथ है मैं चाहती हूँ तुम शिल्पा को बहुत सुन्दर तयार करो पर हमारे पास सिर्फ आदा घंटा है टेंशन मतलो, मैं तयार कर दूँगी आओ बैटो शिल्पा, एक काम करो, पहले तुम चेंज कर लो ठीके मैं चेंज कर लेती हूँ पर पाँच बजे से पहले प्लीज मुझे तयार कर देना शिल्पा, तुम टेंशन मतलो तुम सरी समय तयार हो जाओगी और दस-पंद्र मीनट उपर नीचे कोई बात नहीं होती अभी तो मैं केश भी नहीं लाई थी शिल्पा टाइम पर घर पहुंच चुकी थी उन दोनों की दोस्ती कितनी अच्छी है और काजल भी उसके लिए कितना कुछ कर रही है शिल्पा को लेकर काजल उसके ससुराल पहुँचती है पर वो अंदर ही जाती वो शिल्पा को दर्वासे पर ही उतार देती है शिल्पा टाइम पर घर पहुँच चुकी थी इसलिए सब में बैट भी गए है, एक काजल है हमिशा, ममी, भावी के लिए कुछ गलत मत बोलो, आपको पता है आज मैं भावी की वज़ा से ही तैयार होकर पूजा में पहले पहुँची हो, शिल्पा अपनी ममी को सारी बात बताती है, ममी, काजल भावी बहुत अच्छी है, हम दोनों ब बात नहीं बहु, चलो पूजा में बैठते हैं, आए बहन जी, आओ काजल, शिल्पा आओ पूजा में बैठो बहु, सब लोग मिलकर करवा चौत की पूजा कर ले हैं, शिल्पा भी अपनी भावी का बहुत बहुत धन्यावाद करते हैं, अब बहुत अच्छी हो, मेरी प् सुबह हिसाब किताब में लगी हुई हो, बड़ी देर से देख रहा हूँ, अरे भूल गए क्या, बहु का पहला करवा चौत है, रिष्टेदारी में से सभी बहुएं इस बार हमारी घर आएंगी, बहु के माईके से जो कुछ भी आना है, उसकी लिस्ट बना रही थी, आश बहु के माईके से ही मठरी, फल, मेवा, मिठाया, कपड़े, बरतन, रिष्टेदारों को बाटने के लिए सामान, रुपए सब माईके से ही आता है, अब कोई उंच नीच हो गई, तो सब मुझे ही बोलेंगे ना, बहु के माईके से क्यो नहीं मंगवाया, इसलिए तुम ब काम करो, तुम अज खुदी चली जाओ, मिल भी आना और ये लिस्ट भी दे आना, माजी लिस्ट कैसी है, कैसी लिस्ट, क्या मतलब, तुम्हारी करवा चौद पर तुम्हारी घर से जो सामान आएगा, वो सब लिखा इसमें, तुम्हारी ममी ने कुछ सिखा कर नहीं भेजा क्या, शादी के बाद कोई भी पहला तुम्हार होता है, तो बहु के माई के सही सामान आता है, अभी करवा चौद की लिस्ट है, आगे दिवाली आने वाली है, उसकी अलग बना दूगी, अंजली वो लिस्ट लेकर, अपने कमरे में आ गए, छी तो बहुत सारा सामान है, का अगतार ही आ रहे है, मेरी वज़े से आपको कितनी परिशानी हो रही है, मैं तो सच मुझ आप पर कितनी बोज हूँ, न बेटी, न ऐसा न बूल, बेटियां भी कभी माबाप पर बोज होती हैं क्या, तू आराम से घर जा सब हो जाएगा, तेरे पापा ठीक कह रहे हैं अं पिरो सामान देखकर सांस की आखे फटी की फटी रह जाती है, फिर भी वो नाग मू सिकोड लेती है, बेहन जी ये लिस्ट में जो जो आपने लिखा था, हम उसकी साब से ही सामान ले आए हैं, मिठाई और मठरी देसी घीकी तो नहीं दिख रहे हैं, नहीं नहीं बेहन जी कानपुर शेहर के मशुहूर हलवाई की दुकान की है, तो देसी घीकी ही बनाता है नई भाई साहब, बस बाजार से पूजा का थोड़ा सा सामान लेना है, इसलिए अब चलते हैं, आपको पता ही है, शाम होते ही त्योहर उपर बाजार में भीर लग जाती है अंजली के ममी पापा करवा चौत का सामान दे कर चले जाते हैं अंजली के पिता की बाते सुनकर अंजली के ससुर चौक जाते हैं अभी दो साल पहले ही मैंने नई स्कूटी ली थी, मेरी बेटी नहीं मेरे लिए ये स्कूटी पसंद की थी, वो हमेशा नाराज रहती थी कि मैं बस से दुकान जाता हूँ तो वैसा आप ये स्कूटी बेच क्यों रहे हो? क्या करो भीया, दुकान दारों का हिसाब करना है, करवा चौत पर बेटी के घर सामान भिजवाना था, उधार लेकर भी कितने दिन रह लूँगा, सारे दुकान दार पैसे मांग रहे हैं दोनों की बाते सुनकर अंचली के ससूर एक मिनट की भी देरी नहीं करते और सीधा उन दोनों के पास पहुँचते हैं अंचली और आकाश को जब ये बात बता चलती है, तो वो दोनों भी हैरान रह जाते हैं अंचली की सास भी बहुत शर्मिंदा थी और अंचली को तो हम अपनी बहुने बेटी बना के लाए हैं न तो फिर उसके तिहार के लिए हम उसके माईके बालों से क्यों खर्चा करवाएं आप सही कह रहे हो, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई मुझे माफ कर दीजे भाई साहब, आज आपको मेरी वज़े से ये दिन देखना पड़ा अरे-अरे, आप ऐसे माफी मांग कर मुझे छोटा मत कीजी बेंजी आप चिंता मत कीजी, मैं उधार के पैसे चुका दूँगा पापा, आप अंजली के पिता है तो मेरे भी तो पिता है न, आपने एक बार भी मेरे से नहीं पूछा मेरे से अपने मन की बात शेयर नहीं की क्या आप मुझे अपना बेटा नहीं मानते हो आपको कोई स्कूटी बेचने की जरुवत नहीं है, जितना भी समान खरीदा है, उसके पैसे मैं दूँगा, आपका बेटा देगा आपा आज ठीक कह रहा है सम्धी जी, और मेरी एक विंती और है शाम की पूझा के लिए सम्धन जी की हमारे घर ही आए, हम सब मिलकर करवा चोथ की पूझा और आरती करेंगे अंजली को भी अच्छा लगेगा अंजली की आखों में आसु हा गए और वो आशा की गले लग जाती है आशा देवी को समझ आ गया था कि ये सब रीती रिवाज हम इनसानों नहीं बनाए है और ये सच है, मिल बाट कर कोई भी काम करने से काम बोच नहीं बनता इसलिए यदि लड़के वाले अपनी बेटी दे रहे हैं तो लड़के वालों को भी समझदारी दिखानी चाहिए कि लड़की के माता-पिता पर जबरदस्ती का बोच नडाले जितना जिसकी हैसित है उसी के अनुसार रीती रिवाज की रस्में पूरी करनी चाहिए यही समझदारी है फिर चाहिए वो लड़की का सस्वराल हो चाहिए माई का आज अंचली के चहरे पर मुस्कान थी सब मिलकर करवाचोध की पूजा करते हैं और धूम धाम से करवाचोध का त्योहार मनाते हैं दोस्तु अगर आपको यह कहानी पसंद आयो तो लाइक, शेयर, कोमेंट्स और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फूर वोचिंग